Namashkar, aadab, Sat Sri Akal, Assalam o Alaikum viewers। आज एक नई वीडियो में आपको अपने YouTube channel a step to the nature पे वेलकम करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। आज हम बात करेंगे कि अपने घरों में कद्दू कैसे उगाएं। कद्दू को इंग्लिश में bottle gourd और एक ये वाइट फ्लावर्ड प्लांट है, इसके फ्लावर्स वाइट होते हैं और ये बेल की सूरत में ग्रोथ करती है। तो इसको हम गर्मियों के मौसम में लगाते हैं, जैसे फरवरी, मार्च और जुलाई और अगस्त। ये हमने सीड्स लिए हैं कद्दू के दराज शॉप से। तो अभी इसको आपको निकाल के दे, दिखाता हूँ इसके सीड्स कैसे हैं। ये इन्होंने पाँच सीड्स दिए हैं हमको एक पैकेट में, इतने लो क्वांटिटी दी है, मेरे ख्याल से दस सीड्स तो देने चाहिए थे। इसके ऊपर केमिकल भी चढ़ा हुआ है तो इसको प्रोटेक्ट कर रहा है फंजी अटैक से, ताकि इसको फंजी का अटैक ना लग जाए। तो इसको ग्रो करने के लिए हम पहले इसको मॉइस्चर देंगे, पानी का मॉइस्चर देंगे ताकि ये जल्दी से फास्टर से फास्टर ग्रो हो जाए। तो इसको सात से आठ दिन या नौ से दस दिन लग जाते हैं ग्रो करने के लिए। मैं आपको ऐसा वे बताऊंगा जिससे पाँच से छः दिनों में ये इंशाल्लाह जर्मिनेशन कर जाएगा। तो चलिए आपको वो वे बताता हूँ। पहले एक टिश्यू पेपर ले लेना है, फिर इसको टिश्यू पेपर को गर्म पानी में भिगो देना है, फिर इसके ऊपर सीड्स सीड्स रख देने हैं, फैला देने हैं सीड्स को, थोड़ा डिस्टेंस रख दें सीड्स के बीच में ताकि ओवर क्राउडिंग नहीं हो पाए। अभी इसको ऐसे अंदर बंद कर दें। अभी ऊपर से थोड़ा पानी छटक दें ताकि पानी सीड्स को मॉइस्चर मिल जाए। तो अभी इसको मॉइस्चर भी मिल गए। अभी इसको रखते हैं एक बंद पैकेट में। तो इसको बंद पैकेट में थोड़ा इसमें पानी भी ऐड कर देते हैं ताकि इसमें मॉइस्चर बना रहे और सीड्स जल्दी से जल्दी जर्मिनेट हो जाएं। फिर मिलते हैं दो दिनों के बाद। सात अगस्त 2023, दो दिन के बाद हमारे सीड्स ऐसे हो गए हैं, देख सकते हैं अब ये बहुत फूल गए हैं, इन्होंने पूरा पानी जज़ब कर लिया है। अभी इनको लगा के देखते हैं कि ये <clears throat> कैसे जर्मिनेट करते हैं और कब तक जर्मिनेट करते हैं। उनको लगाने के लिए मैंने ये Grow Bag लिया है, ये नौ से दस इंच का है। तो इसमें मिट्टी भी डाल दी है, इसमें सॉइल कंपोजिशन अच्छे से बनाई मैंने। इसमें साठ परसेंट सॉइल है, दो ट्वेंटी परसेंट कोकोपीट और ट्वेंटी परसेंट ऑर्गेनिक कंपोस्ट है। इसमें पत्तों का पत्ते भी डाल दिए मैंने जो सड़ गए थे पत्ते, तो ये भी ऐड करेगा, बूस्ट करेगा हमारे जर्मिनेशन को। तो सबसे पहले इसमें हम होल कर देते हैं, तीन सीड्स लगाते हैं इसमें।
तो सीड्स लगाते हैं, ऐसे इसको ऐसे रख देना है इसको। तो ऐसे इनको अच्छे से सॉइल के अंदर रख देना है। और ऊपर से मिट्टी डाम देनी है, अच्छे से मिट्टी डाम दें। इनको सुबह के टाइम या शाम के टाइम लगाएं। इसको आ, कद्दू को लगाने के दो वक्त होते हैं साल में, एक फरवरी मार्च में और एक हम जुलाई और अगस्त। अभी अगस्त में लगा रहा हूँ, सात अगस्त है। तो आप भी लगाएं अपने kitchengardening में, अगर आपने फरवरी और मार्च में नहीं लगाए हैं तो ऐसे ही कद्दू को लगाया जाता है। फिर अभी इसके ऊपर पानी दे देते हैं, जल्दी से इसको पानी दे दें ताकि सीड्स अपनी जगह पे स्टेबल हो जाएं और वो मॉइस्चर को उठा लें ताकि जल्दी से जल्दी ये जर्मिनेट हो जाए। फिर ये देखते हैं ये कब तक जर्मिनेट होते हैं, फिर आपको भी दिखाते हैं। अभी इस एक और बात जो ख़ास बात है कि इनकी जो सॉइल है वो ड्राई नहीं होनी चाहिए, इनको शेडी एरिया में रखें। थोड़ा सा सूरज आ जाए पर ज़्यादा तो शेडी एरिया में रखें ताकि इनकी जो सॉइल है वो ड्राई ना हो पाए। तो देखते हैं ये कब तक जर्मिनेट हो पाते हैं। छः दिन बाद ये आप देख सकते हैं हमारे छः दिन के बाद का रिज़ल्ट है, हमारे bottle gourd मतलब कद्दू का रिज़ल्ट है। इसमें हमने तीन से चार तीन सीड्स लगाए थे, एक सीड निकला है, ये भी हमारे लिए अच्छा है। तो ये था हमारी सीडलिंग कद्दू की। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को subscribe कर दें। अल्लाह ताला आपको सारी नेमतों से अदा करे, अल्लाह ताला आपको दुखों और बीमारियों से बचाए। अगर ज़िंदगी रही तो अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, Assalam o Alaikum। ये इसका पार्ट वन था, तो इसका इंशाल्लाह पार्ट टू भी आपको दिखाएंगे। शुक्रिया।